Hello good morning friends, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज मॉर्निंग न्यूज में हम एक बहुत खास मुद्दे पर बात करने वाले हैं। जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे, दिल्ली के अंदर सरकार, जो Delhi Govt है, LG है और गेस्ट टीचर है और कोर्ट है, इनके बीच में एक ऐसा Game चल रहा है जो आपने कभी देखा ही नहीं होगा। Game आपने देखे होंगे, खेले होंगे, लेकिन जो Game अभी चल रहा है वो Game आपने अभी तक नहीं देखा होगा। तो साथियों, ये सारा Game जो चल रहा है, इससे जो नुकसान होने वाला है वो नुकसान होने वाला है उस फ्यूचर का, उन बच्चों का जो उस उन स्कूलों में जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली के अंदर 22-24,000 के अराउंड Guest Teachers हैं, जो लगभग 38% हैं जो टोटल टीचर्स हैं। तो अभी उनकी सेवाएं थी जो वो समाप्त कर दी गई थी, लेकिन अभी जो धरना प्रदर्शन हुआ था उसके बाद उनकी सेवाएं 29 मार्च तक बढ़ा दी गई हैं। और इसके बाद जो दिल्ली सरकार है, दिल्ली सरकार ने पूरा समर्थन किया है Guest Teachers का कि हाँ, इनकी जो सेवाएं हैं इनकी 60 साल तक सेवाएं रहनी चाहिए। मतलब इनको, इनकी जो सेवाएं हैं इन्हें हटाया नहीं जाए, इन्हें 60 साल तक रखा जाए। इसके बाद जो LG हैं, LG ने साफ तौर पे मना कर दिया कि हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, हम जो 2 लाख कैंडिडेट्स हैं उनके साथ गलत नहीं करेंगे। अब बात यह आती है कि ये जो मामला है कोर्ट में भी है, दिल्ली सरकार एक अलग अपने पक्ष में है, LG साहब अपना एक अलग पक्ष है उनका, Guest Teachers हैं उनका एक अलग पक्ष है, मतलब वो चाहते हैं कि हमें पक्का करें, दिल्ली सरकार उनके साथ है, कोर्ट, कोर्ट में कुछ अलग चल रहा है। और इसके बाद बात आती है LG साहब की, तो LG साहब उन 2 लाख बच्चों के लिए सोच रहे हैं। तो अब बात आती है कि इस Politics का जो ये Game चल रहा है, इसका सीधा साधा नुकसान किस पर है? उन बच्चों पर जो इन स्कूलों में पढ़ रहे हैं। वो बच्चे क्या सीख सकते हैं, क्या पढ़ सकते हैं? क्वेश्चन ये।
इन टीचर्स के बाद भी, मतलब जो ये टीचर्स लगे हुए हैं, इनके बाद भी दिल्ली के अंदर अभी भी काफी वैकेंसीज वैकेंट हैं, मतलब काफी शिक्षकों के पद खाली हैं। और ये सारी चीजें देखी जा रही हैं राजधानी के अंदर। मतलब कहने के तो ये भारत की राजधानी है, लेकिन फिर भी स्कूलों की जो कंडीशन है वहां पर अभी भी टीचर अवेलेबल नहीं है। हम बात करते हैं शिक्षा का स्तर कैसे सुधरे, हम गांवों में कैसे शिक्षा का स्तर सुधार सकते हैं। अगर राजधानी के अंदर ही शिक्षा का स्तर इतना डाउन हो रहा है कि वहां पर टीचर ही अवेलेबल नहीं है। अब मैं सीधे तौर पर बात करता हूं, ना कोई Politics, सिंपल शब्दों में बात करता हूं। देखो अभी क्या है कि जो कैंडिडेट्स हैं, 2 लाख कैंडिडेट्स हैं, वो काफी निराश हैं, मैं बिल्कुल समझ रहा हूं। इसके बाद जो Guest Teachers हैं वो भी काफी निराश हैं। क्यों? उनको डर है कि उन्हें हटा ना दिया जाए। और उनको देखा जाए, उनके अगर मैं भावनाओं को देखूं तो बिल्कुल सही भी है, क्योंकि अगर कोई आपसे कहे कि हम आपको रखेंगे और एक कह रहा है नहीं रखेंगे, तो वो बंदे वो भी निराश हो जाएंगे। अब बात करें हम 2 लाख कैंडिडेट्स, वो भी बिल्कुल निराश हैं। क्यों? क्योंकि उनको भी मौका दिया जाए। अब बात करते हैं अगर Guest Teachers को हटाया जाता है, सीधा सा एक क्वेश्चन है, मतलब 22 से 24 हजार जो Guest Teachers है अगर इनको हटा दिया जाता है तो सबसे पहले जो 4000 के लगभग जो प्राइमरी शिक्षकों की जो भर्ती है वो ही अभी पूरी नहीं हुई है। तो दिल्ली जो Dsssb है, क्या वो इतनी जल्दी इतने टीचर लगा सकती है? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो ये भी सोचने वाला मुद्दा है, गवर्नमेंट को इस पर विचार करना चाहिए। सब अपना पक्ष रखते हैं। Dsssb ने कहा हमें और टाइम दो, हमारे पास और काम है। इसके बाद दिल्ली सरकार बोल रही है Guest Teachers को लगा के रखो, LG साहब बोल रहे हैं नहीं हम नहीं लगाएंगे, कोर्ट अपना अलग। तो ये सारी चीजें बच्चों के फ्यूचर के साथ हो रही हैं, बच्चों का फ्यूचर खराब हो रहा है उन कैंडिडेट्स का जो वहां पर पढ़ रहे हैं। ऐसे शिक्षा का स्तर बिल्कुल नहीं सुधरेगा। जो ये चीजें हो रही हैं बहुत गलत हो रही हैं, इस पर जरूर विचार होना चाहिए। सभी की एक सहमति होनी चाहिए, एक राय होनी चाहिए, एक अच्छा सा समाधान होना चाहिए। सब अपनी राजनीति में लगे हुए हैं। जो आम आदमी पार्टी है वो अपनी अलग राजनीति कर रही है, वो चाह रही है कि हम इनका पक्ष लेके अपना वोट बैंक है अच्छा करें। इसके बाद जो LG है वो भी सोच रहे हैं कि हम 2 लाख बच्चों के साथ रहें, और तो ये सारी चीजें वोट की हो रही हैं और वोट के चक्कर में इन बच्चों का नुकसान हो रहा है। तो मैं सीधे तौर पे बात करूं, अगर गेस्ट टीचर हटाए जाते हैं तो मुझे नहीं लग रहा, अभी जो मेरा विचार है शायद इनकी सेवाएं और बढ़ा दी जाएंगी। क्यों?
क्योंकि अगर ये हटा दिए जाते हैं तो टीचर्स कहां से अरेंज करेंगे? ये 4000 टीचर ही इतने दिन में लगा रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं 22,000 टीचर लगाने में इनको सालों लग जाएंगे, जिस हिसाब से इनका सिस्टम चल रहा है। ये Kvs वाला बोर्ड नहीं है, ये सीबीएसई नहीं है, ये दिल्ली का Dsssb बोर्ड है, जिसका काम आपने देख लिया होगा। 10-10 साल पुरानी वैकेंसीज जो निकली है उनके एग्जाम अभी तक नहीं हुए हैं। तो साथियों, आप अपने विचार जरूर दें, आप क्या कहना चाहते हैं। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।